तो 84 दिन अंसन चला था दिल्ली में तब प्रभुदत द्रमचारी और करपात्री जी महराज ने गोहत्यां दोलन चलाई थी श्रीमत्ती इंद्रा गांधी उस समय प्रधान मंत्री थी बापु जी आगे आगे गाय चल रहा था साध उसमें आप समलित भी होंगे और पीछे पीछे हमारे संत चल रहे थे और सत्ता के मद में मत्वाले लोगों ने बेमंत से गोली चार्ज किया था और उसमें संत भी मरे थे और गोव भी मरे थे करपात्री जी महराज का वह बिग्यपती उस समय मीडिया नहीं थी उस समय पेपर मीडिया थी आर्या वर्त और केसरी में छपाता कल्यान गव अंक भी से सांक निकाल के देखो उस समय कर पात्री जी ने हाँ जोड़ कर कहा था हे सत्ता के धीनों हमारे पुरवजों ने संबिधान स्विकार किया है उसमें भी मेरा भी हक है मैं भी भारत का नागरी खूँ आपने संतों को मारा जाओ हम संतों का खूँन माफ करते हैं लेकिन याद रखना एक गाय की हत्या हुई जाए आपका कुल का नास गोपाष्टमी तिथी में होगा सब लोग भूल गए मैं नहीं भूला मैं नाम दे रहा हूँ अब संजय गांधी मरे अकास में तिथी थागो पाष्टमी इंद्रा मरी आवास में तिथी थागो पाष्टमी राजिव मरे मद्रास में तिथी थागो पाष्टमी संतावग्या करुफल जैसा मैं रामचरितमानस का उद्गोस कर रहा हूँ संचावग्या करुफल जैसा जरई नगर अना ठकर जैसा मैं भारत माता को बचाना चाहता हूँ यही बात जैंद्र सुर्शती के समय में सबसे पहले बापू ने जैललिता से कहा था जैललिता जी इतना बड़ा मत कीजिए क्योंकि बिनास आ जाएगा नहीं लोग समझे एक सुमानी में जैललिता जी की और केंद्र की सरकार की आउकात सामने आ गई मैं नहीं चाहता किसी का हम विरोद मैं नहीं चाहता संद समाज की और से कि किसी का आहित हो लेकिन ऐसा नहो हम भी मुझाए